हेलो दोस्तों, स्वागत है आपका हमारे यूट्यूब चैनल में। तो आज की वीडियो में हम यहाँ पर डिस्कस करने वाले हैं डिज़ाइन मेन्यू के बारे में। तो चलिए यहाँ पे स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले यहाँ पे आपको दिखा देता हूँ, फर्स्ट मेन्यू हमने कवर कर लिया है, इंसर्ट भी कर लिया है और ड्रॉ मेन्यू भी हमने कवर कर लिया है प्रीवियस वीडियोज़ में। अगर आपने वो वीडियोज़ नहीं देखी है तो वो वीडियोज़ आप चेकआउट कर सकते हैं हमारे डिस्क्रिप्शन में जाके। तो यहाँ पे डिज़ाइन दे रखा है, इस पर लेफ्ट क्लिक करिए और ये आपका मेन्यू जो है ओपन हो जाएगा। इसमें यहाँ पे कुछ कमांड्स दे रखी है। पहला जो ग्रुप है वो है आपका Document formatting. नेक्स्ट जो ग्रुप आपको दे रखा है वो दे रखा है यहाँ पे पेज बैकग्राउंड का। तो ये सेकंड ग्रुप है। आज के वीडियो में हम सिर्फ यहाँ तक कवर करेंगे, सेट एज डिफ़ॉल्ट तक। तो सबसे पहले मैं आपको बता देता हूँ, देखिए यहाँ पे आपको जो Document formatting एक ग्रुप दे रखा है ना, ये आपके पूरे Document को इंस्टेंटली चेंज कर देता है, इसलिए यहाँ पे आपको दे रखा है। तो यहाँ पे आपको थीम्स पे जाओगे, थीम्स पे देखो सबसे पहले आपको कुछ ऑप्शंस मिल जाते हैं। तो ये वाले ऑप्शंस आप पहले तभी यूज़ करिएगा जब आप यहाँ पे कुछ Headings बना लो। तो हेडिंग बनाने के लिए मैं आपको यहाँ पे कुछ बता देता हूँ। देखिए हेडिंग आपको किस तरीके से बनानी है। मैंने यहाँ पे सिंपल लिखा नोटपैड, और नोटपैड जैसे यहाँ पे लिखा तो अभी ये हेडिंग नहीं है, नॉर्मल टेक्स्ट है। तो आपको उसका हेडिंग कैसे बनाना है, सिलेक्ट कर लेना आप इसे लेफ्ट क्लिक करके माउस से, और यहाँ पे आपको control plus alt plus one का यूज़ करना है, आपकी जो है हेडिंग बन जाएगी लेवल वन की। तो इस तरीके से आप यहाँ पे हेडिंग बना सकते हो। मैंने कुछ Headings यहाँ पे पहले से बना के रखी हुई हैं जो आपको अच्छे से समझ आ जाए। तो जैसे ही आप देखिए यहाँ पे जाओगे थीम्स के ऊपर, तो यहाँ पे आपको कुछ बने हुए प्री बिल्ड डिज़ाइंस दे रखे हैं। देखिए अब जैसे ही मैं किसी भी थीम पे क्लिक कर रहा हूँ ना, देखिए यहाँ पे सिर्फ क्या होगा, जो आपका हेडिंग का कलर है वो चेंज हो जाएगा, और जो आपका यहाँ पे राइटिंग स्टाइल है ना पूरे Document का विदाउट सिलेक्शन आपका यहाँ पे चेंज हो जाएगा। जैसे मैंने ये वाला सेलेक्ट किया तो देखिए यहाँ पे आपका Headings का जो कलर है वो ब्राउन कलर कर दिया गया है सभी Headings का। देखिए, और जो टेक्स्ट का कलर है वो भी यहाँ पे आपका कलर तो ब्लैक ही है, बट यहाँ पे इसका जो डिज़ाइन था वो आपका यहाँ पे चेंज कर दिया गया है। तो इस तरीके से आप यहाँ पे स्टाइल का यूज़ कर सकते हो। अब यहाँ पे थीम्स के अंदर देखो कुछ और ऑप्शंस दे रखे हैं। सबसे पहले दे रखा है रीसेट। रीसेट का मतलब जो हमारी डिफ़ॉल्ट थीम था थी ना उसके जैसा हमें करना है। यहाँ पे आप क्लिक कर दीजिए। क्लिक करने के बाद देखिए आपका रीसेट हो जाएगी थीम जैसे आपका डिफ़ॉल्ट थीम पहले से थी। इसके बाद आपको यहाँ पे नेक्स्ट ऑप्शन जो दे रखा है वो दे रखा है ब्राउज फॉर थीम। अगर आपने कोई थीम सेव करके रखी है तो आप उसको यहाँ पे अप्लाई कर सकते हो किसी भी Document पे। इसके बाद दे रखा है आपको सेव करंट थीम। अगर आप इस थीम को जो आपने बनाई है उसको सेव करके रखना चाहते हो तो आप इसे सेव करके रख सकते हो, बट हमने अभी इसमें चेंजेस नहीं किए हैं तो हम इसको अभी यहाँ पे सेव करने का कोई फ़ायदा है नहीं। तो यहाँ पे आप इसको अपनी तरफ से पहले मॉडिफाई कर लीजिए ये ऑप्शंस यूज़ करके, तब आप इसे सेव करिए। अब देखिए नेक्स्ट जो हमें यहाँ पे दे रखा है ना, यहाँ पे कुछ क्विक स्टाइल्स दे रखे हैं, बट ये वाले जो स्टाइल है ना ये सिर्फ और सिर्फ आपकी Headings पे ही अप्लाई होंगे। तो यहाँ पे आप क्लिक करिए और यहाँ पे आपको कुछ डिज़ाइंस मिल जाते हैं। देखिए इस तरीके से। तो जैसे यहाँ पे मैं क्लिक कर रहा हूँ, देखिए यहाँ पे टेक्स्ट पे तो कोई भी इफेक्ट नहीं पड़ रहा है, यहाँ पे जो हेडिंग है ना उस पर इफेक्ट पड़ेगा। तो मैंने यहाँ पे ये वाला ले लिया, देखिए यहाँ से। तो यहाँ पे आप देखिए ऑटोमेटिकली इसने वन टू थ्री यहाँ पे Headings के सामने लगा दिया है और यहाँ पे एक अंडरलाइन भी ऐड कर दी है। बाकी यहाँ पे आपको बहुत सारे डिज़ाइंस दे रखे हैं। अभी देखिए यहाँ पे एक छोटा सा कर्सर आ रहा है ये वाला, तो आप इसको हाइड करके भी रख सकते हो Headings के अंदर जो टेक्स्ट लिखा हुआ है इस तरीके से। तो यहाँ पे सिंपल लेफ्ट क्लिक करना है और कुछ भी नहीं करना है, तो आप यहाँ से टेक्स्ट को हाइड कर सकते हो। ये करना है तो आप यहाँ से इसको हाइड कर सकते हो इस तरीके से। तो यहाँ पे इसको भी आप हाइड कर सकते हो अगर करना है। अब शो करना है तो आप यहीं पे लेफ्ट क्लिक कर दीजिए और ये आपका शो हो जाएगा। इसके बाद यहाँ पे आपको बहुत सारे डिज़ाइंस मिल जाते हैं, बट ये वाले जो डिज़ाइंस हैं ना, ये सारे के सारे ये आपके ओनली हेडिंग पे ही अप्लाई होंगे। हेडिंग का टेक्स्ट कलर भी यहाँ से आपका चेंज वगैरह हो सकता है। इसके बाद यहाँ पे आपको नेक्स्ट जो ऑप्शन दे रखा है वो दे रखा है कलर्स का। तो देखो कलर भी जो होगा ना, सिर्फ ओनली चेंज किसका होगा, हेडिंग का। तो आपको हेडिंग बनानी पड़ेगी तभी आपका कलर जो है चेंज होगा, अदरवाइज यहाँ से आप कलर को चेंज नहीं कर सकते हो। तो यहाँ से हम पहले इसको डिफ़ॉल्ट में सेट कर लेते हैं। डिफ़ॉल्ट में सेट करने के लिए आपको यहाँ पे जाना है, एरो पे क्लिक कर देना है और यहाँ पे आपको मिल जाएगी लास्ट में ये वाली word की जो थीम है, ये होती है डिफ़ॉल्ट थीम। यहाँ पे क्लिक कर दीजिए। अब हमारा जो नॉर्मल थीम थी उस पर अप्लाई कर दिया है हमने दोबारा से। अब हम चलते हैं और कलर को देखते हैं चेंज करके। तो यहाँ पे आप देखिए कोई भी कलर मैं यहाँ से अप्लाई कर देता हूँ। देखिए ब्राउन कलर में सारी Headings जो है चेंज हो चुकी हैं। तो इस तरीके से आप यहाँ पे कलर चेंज कर सकते हो, बट कलर सिर्फ ओनली Headings का चेंज होगा। अभी हमारे पास इतनी सारी Headings हैं, अगर आप सिंगल सिंगल करके इनको सिलेक्ट करके करते तो बहुत टाइम कंज्यूमिंग प्रोसेस हो जाता। इसलिए यहाँ पे जो Document formatting के अंदर आप एक सेकंड के अंदर सारी Headings का कलर चेंज कर सकते हो। नेक्स्ट आपको दे रखा है फॉन्ट। जो फॉन्ट जो कमांड है ना, ये कमांड आपकी यहाँ पे पूरे Document के चेंज करने के लिए होती है। देखिए Document में आपका जो भी टेक्स्ट है, मैंने यहाँ पे देखो क्लिक किया तो क्लिक करते यहाँ पे आप देखिए Headings का भी फॉन्ट चेंज हो गया है और जो नॉर्मल टेक्स्ट लिखा हुआ था उसका फॉन्ट भी यहाँ पे चेंज हो गया है। तो इस तरीके से आप यहाँ पे फॉन्ट का यूज़ कर सकते हो। इसके बाद नेक्स्ट जो आपको दे रखा है वो दे रखा है पैराग्राफ स्पेसिंग के लिए। तो पैराग्राफ के बीच की जो लाइंस का स्पेस है ना, इसको आप इंक्रीज़ करा सकते हो यहाँ से पैराग्राफ स्पेसिंग से। यहाँ पे जाइए और यहाँ पे भी दे रखा है नो पैराग्राफ स्पेस, तो यहाँ पे देखो कोई भी स्पेस नहीं आ रहा है। इसके बाद कॉम्पैक्ट पे आप क्लिक करोगे, क्लिक करने के बाद देखिए अब ये नॉर्मल की तरह ही वर्क करता है कॉम्पैक्ट जो होता है। अब मैं यहाँ पे क्लिक कर देता हूँ, अब हम चलते हैं और यहाँ पे देखो इसको मैं थोड़ा सा इंक्रीज़ कर देता हूँ। तो यहाँ से देखिए मैंने इसको कर दिया है रिलैक्स्ड। तो रिलैक्स में देखिए आप यहाँ पे इसका स्पेस जो है सभी का इंक्रीज़ हो गया है, बट ये आपका यहाँ पे जो है Document formatting है, तो ये जो सारी चीज़ें हैं अप्लाई पूरे Document पे होंगी, ना कि एक पैराग्राफ पे, क्योंकि ये सारी चीज़ें आप होम में भी कर चुके हो, बट वहाँ पे अप्लाई करते थे हम सिलेक्शन के अकॉर्डिंग, जैसे हमें सिर्फ एक पैराग्राफ पे या एक हेडिंग पे कोई formatting अप्लाई करनी है, बट यहाँ पे ये चीज़ नहीं है, यहाँ पे पूरे Document में ही चेंज होंगे। इसके बाद आप यहाँ से इसको दोबारा चेंज करना चाहते हो तो आप यहाँ से कर सकते हो, ईजिली जाइए और यहाँ पे आपको दे रखा है word जो कि आपका डिफ़ॉल्ट था, ठीक है।
नेक्स्ट आपको दे रखा है इफेक्ट। तो देखिए इफेक्ट पे आपको यहाँ पे इफेक्ट सिर्फ और सिर्फ आपके शेप्स या ऑब्जेक्ट्स पे ही वर्क करेंगे। तो यहाँ पे आपका इफेक्ट दे रखे हैं, मैंने इसलिए यहाँ पे एक शेप भी ले रखी है, मैं आपको दिखा देता हूँ। तो ये रही एक शेप सेलेक्ट कर लिया है। इसके बाद यहाँ पे देखो मैं आपको दिखाता हूँ, ये इफेक्ट्स हैं। अब यहाँ पे देखिए, तो ये देखिए ये जो शेप है ना चेंज होती जाएगी, देखिए इफेक्ट्स के अकॉर्डिंग, ये देखिए। तो इस तरीके से आपका इफेक्ट्स जो है वर्क करता है। नेक्स्ट जो ऑप्शन आपको दे रखा है वो दे रखा है set as default. Set as default का मतलब ये है जो आपने यहाँ पे अभी कर रखा है ना सेटिंग्स, बट Headings के लिए नहीं, ओनली पैराग्राफ्स के लिए। क्योंकि यहाँ पे आपका देखो ये जो सेट एज डिफ़ॉल्ट की कमांड है Headings की यहाँ पे सेटिंग को सेव नहीं करेगी, सेव करेगी ओनली पैराग्राफ को। तो यहाँ पे मैं पैराग्राफ की जो स्पेसिंग है ना इंक्रीज़ कर देता हूँ, यहाँ से मैंने कर दिया डबल। तो देखिए यहाँ पे स्पेस जो है बहुत सारा इंक्रीज़ हो गया है और इसमें आप लिख नहीं सकते हो बीच में, ठीक है। अब मैं क्या करना चाहता हूँ कि मैं जब भी अपने Document को ओपन करूँ ना फ्यूचर में, तो यही राइटिंग स्टाइल आए और ये आपका यहाँ पे स्पेस जो है इतना ही ऐड होके आए। तो यहाँ पे आप सेट एज डिफ़ॉल्ट पे क्लिक कर दीजिए। जब भी फ्यूचर में आप MS Word को ओपन करोगे तो यहाँ पे आपका अब ये पूछ रहा है, देखिए set the current setting, set time theme including font, colour, effects and paragraph spacing default. तो अब जैसे ही आप यहाँ पे येस कर दोगे, येस करने के बाद अब मैं यहाँ पे MS Word को अगर क्लोज़ कर दूँ, क्लोज़ करने के बाद देखिए यहाँ पे अभी मैं दोबारा इसमें कुछ टेक्स्ट लिखता हूँ ना MS Word में ओपन करके, तो यहाँ पे आप देखिए word मैंने ओपन करा और यहाँ पे मैंने ओपन करने के बाद देखिए दोबारा से कुछ टेक्स्ट ऐड करा है। अब यहाँ पे आपका ऑटोमेटिकली वही टेक्स्ट जो वही जो स्पेस था देखिए आ गया है। यहाँ पे आप देख पा रहे हो लाइंस के बीच में जो स्पेस है उतना ही आ गया है। तो इस तरीके से आपका यूज़ होता है सेट एज डिफ़ॉल्ट। तो ये सारी कमांड्स थी आपकी डिज़ाइन मेन्यू के अंदर। मैं आशा करता हूँ आपको ये सारी चीज़ें समझ आ गई होंगी। धन्यवाद।